तो बच्चों आज हम स्टार्ट करने वाले हैं Life Processes चैप्टर से। I know ये काफ़ी बड़ा चैप्टर है आपके लिए, ठीक है, because इसके ये, ये एक तरह से एक बड़ा चैप्टर है। क्यों? क्योंकि इसके अंदर काफ़ी ज़्यादा सब चैप्टर्स आ जाते हैं। Sub chapters in the sense life processes का मतलब ऐसे प्रोसेसेस जो बॉडी को मेंटेन करते हैं, और वो हमें पता है कौन-कौन से होते हैं, जैसे न्यूट्रिशन, रेस्पिरेशन, ट्रांसपोर्टेशन, एक्सक्रीशन। तो ये जो चार हमने Life Processes पढ़ने हैं ना ये पूरे चैप्टर के अंदर, ये एक तरह से अपने आप में चैप्टर है। आप समझ रहे हो, जैसे Life Processes में पहला हो गया न्यूट्रिशन। न्यूट्रिशन अपने आप में इतना बड़ा है कि वो एक अलग ही चैप्टर आप मान लो, ठीक है। फिर रेस्पिरेशन एक, एक तरह से सब चैप्टर्स हैं, चार सब चैप्टर्स आपने पढ़ने हैं, न्यूट्रिशन, रेस्पिरेशन, ट्रांसपोर्टेशन और एक्सक्रीशन। तो ये चार हम कवर करेंगे, डू नॉट वरी, सब आराम से हो जाएगा। मेरे साथ पढ़ रहे हो ना आप, फिर टेंशन लेने की बात है ही नहीं, बिकॉज जो मैं पढ़ाऊंगा वही आएगा बोर्ड में, उससे बाहर नहीं आएगा। जो मेरे नोट्स हैं वो करके जाओ, एनसीईआरटी पढ़ने की भी ज़रूरत नहीं है, दैट्स माय गारंटी, ठीक है। तो चलिए without wasting any time let's get started with Life Processes. But before starting I request you all to please like, share and subscribe to this channel and do press the notification bell so that you do not miss any of the videos, okay. अच्छा, अब स्टार्ट करते हैं Life Processes से। बेसिकली इंट्रोडक्शन में हमें ये बताते हैं कि हम कोई भी चीज़ को अलाइव कब मानते हैं। हम अलाइव मतलब जिंदा, जिंदा हम उसे तब मानते हैं जब हम उसके अंदर कोई विजिबल मूवमेंट देखते हैं। विजिबल मूवमेंट मतलब या तो वो मूव कर रहा हो जो कि हमारी आंखों को दिख रही है, ठीक है। लेकिन वो कह रहे हैं कि यूजिंग विजिबल मूवमेंट, यानी जो आंखों को दिखाए ऐसी दिख, दिख सके ऐसी मूवमेंट अकेले नहीं डिफाइन करती कि कोई जिंदा है या नहीं जिंदा है, क्योंकि कुछ चीज़ें, कुछ मूवमेंट्स मॉलिक्यूलर लेवल पे भी होती है जो कि इनविजिबल होती है। आंखों को ऑब्वियसली मॉलिक्यूल्स तो दिखते नहीं है ना, लेकिन मूवमेंट तो हो रही है ना मॉलिक्यूल्स की। That means life is there, life exists, right. अब जैसे कि वो बेसिकली इससे यही कहना चाह रहा है कि जो हमारे बॉडी के अंदर प्रोसेसेस होते हैं, जैसे, अ, रेस्पिरेशन हो गया, ट्रांसपोर्टेशन हो गया, वो आप देख नहीं सकते, लेकिन वो प्रोसेसेस हो रहे हैं तभी तो हम जिंदा है ना। That means those processes are supporting life. वो ये कहना चाह रहे हैं कि हर बार ये नहीं होता कि जो चीज़ हिल रही है या यू नो विजिबल है कि ये हिल रही है तो वही जिंदा है, ऐसे नहीं होता। इन कई बार इनविजिबल मूवमेंट्स भी, अ, इंपॉर्टेंट होती है लाइफ को सपोर्ट करने के लिए, ठीक है। अच्छा, अब वो अगला पॉइंट ये कहते हैं कि वायरसेस के बारे में ना, ये नहीं, ये ना एक्चुअली कंट्रोवर्सी है कि वायरसेस सच में जिंदा होते हैं या नहीं जिंदा होते हैं। अब ऐसे क्यों कह रहा है वो? क्योंकि ये कंट्रोवर्सी इसलिए आई बिकॉज वायरस जब किसी होस्ट के बाहर होते हैं ना, होस्ट मतलब किसी बॉडी के बाहर होते हैं, तब वो ऐसे होते हैं जैसे कि उसके वो जिंदा है ही नहीं, they behave like dead, they do not show any molecular movement. लेकिन जैसे ही वायरस किसी होस्ट यानी किसी जिंदा बॉडी के अंदर आता है, तब वो एकदम से यू नो, अ, ऐसे एक्ट करने लग जाता है जैसे कि वो अलाइव है। तो ये कह नहीं सकते कि वो सच में अलाइव है या नहीं, जिंदा है ये, मतलब लिविंग ऑर्गेनिजम्स हैं या नहीं, वायरसेस के बारे में ये कंट्रोवर्सी है। ये दो पॉइंट्स मैंने इसीलिए इंक्लूड किए कि अगर बाई चांस छोटा बहुत, वैसे तो इससे क्वेश्चन नहीं आएगा बोर्ड में, लेकिन अगर आता है तो आप हैंडल कर सको, ठीक है। अब हम बात करते हैं what are life processes. Life processes क्या हैं, क्या होते हैं। जैसे कि मैंने आपको भी बताया, life processes are the processes that help in maintaining the body. जो बॉडी की मेंटेनेंस के लिए प्रोसेसेस जरूरी हैं उनको कहते हैं Life processes, ठीक है। अच्छा, मैंने आपको बताया आपको कितने Life processes पढ़ने हैं क्लास टेंथ में, four, nutrition, respiration, transportation and excretion, ठीक है। अब दो तीन, दो तीन लाइनें पढ़ लेते हैं हर एक के लिए, because introduction ही है अभी तो, इन डिटेल तो धीरे धीरे करके आगे बढ़ते हैं। बट ये मैं क्यों लाइंस आपको पढ़वा रहा हूँ, because हो सकता है बोर्ड में ना, क्योंकि ये पिछले सालों में हुआ हुआ है, एक दो लाइन में ना आ जाते हैं कि which process is this, आपको एक लाइन दे देते हैं जो उस प्रोसेस को डिस्क्राइब करती है, आपको डायरेक्टली उस प्रोसेस का नाम पूछ लेते हैं, तो इसीलिए मैंने लाइंस लिखी हैं, ठीक है। देखो पहला क्या है, प्रोसेस, वैसे तो बहुत ईजी है यार, बच्चे को भी समझ आ जाएगा। Nutrition, Nutrition क्या है, खाना खाना is nutrition, right, Hindi में बोले तो। Okay, process to transfer a source of energy, source of energy is food, from outside of the body of the organism to the inside. So taking in food from outside to the inside, this process is called nutrition. Simple. अच्छा, अब रेस्पिरेशन क्या है? The process of acquiring यानी getting oxygen from outside the body and to use it in the process of breakdown of food. हमने खाना खाया, लेकिन वो खाना से एनर्जी तभी निकलेगी जब खाना टूटेगा, तो उस खाने को तोड़ने के लिए हमें ऑक्सीजन चाहिए होती है जो कि हम बाहर से अंदर लेते हैं। तो इस प्रोसेस को जिसमें हम ऑक्सीजन को बाहर से अंदर लेते हैं, और ऑक्स-, सिर्फ बाहर से अंदर लेना ही नहीं, साथ ही साथ ऑक्सीजन खाने को तोड़े, इस दोनों स्टेप्स को मिला के कहते हैं रेस्पिरेशन। बात समझ में आई? अच्छा, अब बीच में ना उन्होंने, मैं अभी बताता हूँ, ट्रा-, पहले ये सब कंप्लीट कर देता हूँ। ट्रांसपोर्टेशन क्या है? Transportation, uh, process is the process in which the food and oxygen, जो हमने खाना खाया और जो हमने अंदर ऑक्सीजन ली, वो ट्रांसपोर्ट होते हैं from one place to the other. तो उसके लिए हमें ट्रांसपोर्टेशन सिस्टम चाहिए। एंड जो ऑब्वियसली जब खाना you know break down होगा, सब कुछ होगा, तो डेफिनेटली कुछ ना कुछ वेस्ट प्रोडक्ट्स भी जनरेट होते हैं, तो उनको बॉडी से रिमूव करना बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट होता है, राइट। और ऐसे ये काम करने के लिए for to remove the waste products कौन सा प्रोसेस, uh, काम करता है, that is called excretion, ठीक है। अब ये दो इंपॉर्टेंट लाइंस एनसीईआरटी में लिखी है that in case of a single celled organism, single celled मतलब यूनिसेल्यूलर, एक ही सेल है, ठीक है, जिनके पास, No specific organs are taking in food, कोई ऐसा स्पेसिफिक ऑर्गन नहीं होता उसका जो कि खाना अंदर लेता है। जैसे हमारे पास, हम ह्यूमन बीइंग्स के पास, हम क्या हैं, we are multi cellular organisms, we are complex organisms. हम अंदर खाना किस ऑर्गन से लेते हैं? माउथ, है ना। लेकिन ये जो यूनिसेलुलर ऑर्गेनिजम्स होते हैं, सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिजम्स होते हैं, इनके पास कोई स्पेसिफिक ऑर्गन नहीं होता खाने लेने, अंदर लेने के लिए या गैस लेने, गैस एक्सचेंज करने के लिए। हम ओ टू अंदर लेते हैं और सी ओ टू बाहर लेते हैं with the help of nose, right. So nose is a special organ we have got, right, and removal of waste. तो ये सब सिंगल ऑर्गेनिज्म को करने के लिए स्पेशलाइज्ड ऑर्गन्स नहीं होते। Because why, अभी क्वेश्चन आ सकता है बोर्ड में, because the entire surface, पूरी की पूरी, यार एक ही तो सेल है इन ऑर्गेनिज्म के पास, हम तो कितने सारे सेल्स के से मिलके बने हैं ना, ये सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म से एक ही सेल है, तो वो पूरा का पूरा cell, the entire surface of the organism is in contact with the environment. तो ये जो एक्सचेंज ऑफ गैसेज हैं या रिमूवल ऑफ वेस्ट हैं, खाना अंदर बाहर लेना, ये सब सिंपल डिफ्यूजन से हो जाता है। सिंगल सेल्ड ऑर्गन डिफ्यूजन मतलब बेसिकली सिंपली the exchange होना by the complete surface of the organism is called diffusion. तो सिंगल सेल्ड ऑर्गेनिज्म के लिए डिफ्यूजन से सा-, सारी नीड्स पूरी हो जाती हैं, लेकिन मल्टी सेलुलर ऑर्गेनिज्म से स-, के अंदर सिंपल डिफ्यूजन हमारी रिक्वायरमेंट्स नहीं पूरी कर सकता है, because हमें स्पेशलाइज्ड ऑर्गन्स चाहिए। क्यों? The reason is all the cells of our body may not be in direct contact with the surrounding environment. Obviously आप कहोगे जो हमारी स्किन वगैरह है वो तो डायरेक्टली कंटैक्ट में है, लेकिन जो हमारी बॉडी के अंदर सेल्स हैं, इनसाइड ऑफ the sales, है ना, तो वो तो, अ, अ, सराउंडिंग एनवायरनमेंट के साथ डायरेक्ट कंटैक्ट में नहीं है, तो वो कैसे डिफ्यूजन से you know exchange of gases या खाना वगैरह लेंगे? तो इसीलिए हमें स्पेशलाइज्ड ऑर्गन चाहिए होते हैं। बात समझ में आई? अब कुछ क्वेश्चंस दिए हुए हैं आपके एनसीईआरटी के अंदर, फटाफट से हम इसको डिस्कस करते हैं। पहला है, why is diffusion insufficient to meet the oxygen requirements of multicellular organisms like humans. इसका रीजन साफ-साफ आपको इस लाइन के अंदर मिल रहा है, जो कि मैंने अभी भी आपको समझाया भी है। तो I hope so you can write it on your own. Second question है, what criteria do we use to decide whether something is alive और नॉट। हम क्या क्राइटेरिया यूज करते हैं कि हम क्या करते हैं? ऑब्वियसली तो हम तो विजिबल मूवमेंट्स देखते हैं। हम देखते हैं कि अगर अच्छा कोई ऑर्गेनिजम्स मूव कर रहा है और वो मूवमेंट हमें आंखों से दिखाई दे रही है तो हम कहते हैं वो जिंदा है। लेकिन असल में तो movements, uh, you know molecular level पे भी हो सकती है जो कि इनविजिबल हो। तो इसका मतलब वो पूछ रहे हैं क्राइटेरिया जो हम यूज करते हैं, that is visible movements in the organisms. ठीक है। Third question is, why are what are outside raw materials used for by an organism. तो ऑर्गेनिज्म, uh, आउटसाइड रॉ मटेरियल्स कौन से यूज करता है, वो कौन, वो वो जो रॉ मटेरियल्स यूज करते हैं कौन से, फूड हो गया, ठीक है, ऑक्सीजन हो गया, वाटर हो गया। सो दैट्स वेरी सिंपल, हम फूड लेते हैं, ऑक्सीजन लेते हैं, वाटर लेते हैं, तो ये सारे रॉ मटेरियल्स हैं जो कि ऑर्गेनिज्म लेता है, ठीक है। Fourth is what processes would you consider essential for maintaining life. अभी अभी मैंने आपको चार प्रोसेसेस का नाम बताया, nutrition, respiration, excretion and transportation, ठीक है। तो ये चार processes are essential for maintaining life. अभी मैं ये वीडियो नहीं ख़त्म कर रहा, अभी थोड़ा लंबा है, हमें we have to start with nutrition now, ठीक है। आज की क्लास में I, I have to complete autotrophic nutrition, very easy it is. अब सब समझो न्यूट्रिशन <coughs> अभी अभी ऊपर मैंने बताया, बाहर से अंदर खाना खाना, ठीक है, basically food, taking in food, ठीक है, to provide food provides us energy. आप घर पे सब कुछ काम वगैरह स्टडी करते हो, खेलते हो, उसके लिए एनर्जी चाहिए ना, एनर्जी लेने के लिए खाना खाना पड़ेगा ना, तो इस खाने खाने के प्रोसेस को न्यूट्रिशन कहते हैं लेमैन लैंग्वेज में, ठीक है। Now question is how do living things get their food. जो जिंदा हैं वो अपना खाना कैसे लेते हैं? तो देखो दो तरह के, अ, लिविंग ऑर्गेनिजम्स हो सकते हैं। पहले है ऑटोट्रॉफ्स। ऑटोट्रॉफ्स मतलब क्या? Green plants and some bacteria, ठीक है। एंड दूसरी तरफ, अ, अ, सेकेंड कैटेगरी के क्या लिविंग ऑर्गेनिजम्स हो सकते हैं? हेटेरोट्रॉफ्स। हेटेरोट्रॉफ्स जैसे कि एनिमल्स हो गए, ठीक है, अ, फंजाई हो गए, तो ये हो गए हेटेरोट्रॉफ्स। अच्छा, अब heterotrophs can also be as human beings, ठीक है। Now, uh, autotrophs, how do they obtain their food? By performing photosynthesis. Yes, आपने छोटी क्लासेस में पढ़ा होगा, plants prepare their own food with the help of photosynthesis, ठीक है। एंड, uh, uh, फोटोसिंथेसिस के लिए क्या यूज होता है? Carbon dioxide, water in the presence of chlorophyll and sunlight. हालांकि वो आगे डिटेल में अभी डिस्कस करेंगे हम, लेकिन यहाँ पे थोड़ी थोड़ी इंट्रोडक्शन समझ लो। और हेटेरोट्रॉफ्स जैसे कि एनिमल्स और fungi, they obtain their food from autotrophs directly और इनडायरेक्टली। डायरेक्टली मतलब या तो हेटेरोट्रॉफ्स डायरेक्टली प्लांट्स को खाते हैं, या फिर इनडायरेक्टली कैसे खाते हैं, जैसे हम ह्यूमन बींग्स एनिमल्स को खाते हैं, तो एनिमल्स ने प्लांट खाया होगा, फिर हम एनिमल्स को खा रहे हैं ना, तो वो इनडायरेक्ट वे हो गया प्लांट खाने का ह्यूमन बींग्स का। एंड डायरेक्टली भी ह्यूमन बींग्स प्लांट्स खाते ही हैं, ठीक है। तो this is the way how they obtain their nutrition, ठीक है। अच्छा, अब एक छोटी सी लाइन लिखी थी NCERT, because I do not want to take chance, boards पता नहीं क्या पूछ ले, because ये हो सकता है इंपॉर्टेंट है एंजाइम्स के बारे में। What are enzymes? Enzymes are biocatalysts. What are biocatalysts? What is the function of biocatalysts? Complex substances जो हम इनटेक करते हैं, they have to be broken down, right? जैसे कि मैंने ऊपर भी बताया, इनटू सिंपलर वंस। तो ब्रेक डाउन करने के लिए हमें बायोकैटलिस्ट्स का यूज करना पड़ता, मतलब होते हैं बॉडी के अंदर बायोकैटलिस्ट्स जो कि ये काम करते हैं और उनको एंजाइम्स कहते हैं, ठीक है, ओके।
अब हम आते हैं ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन पर। ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन क्या है? Autotrophic nutrition is basically the method by which food is prepared by autotrophs. Autotrophs मतलब ग्रीन प्लांट्स, ठीक है। And what is that method called? It is called photosynthesis, ठीक है। So autotrophic nutrition is carried out by plants with the help of photosynthesis. Photosynthesis is the process by which plants make their own food. अब फोटोसिंथेसिस एक प्रोसेस है, ठीक है, तो उसके लिए कुछ रॉ मटेरियल्स चाहिए प्लांट को, तो वो क्या है रॉ मटेरियल्स? कार्बन डाइऑक्साइड है, पानी है, पानी मीन्स वाटर, ठीक है। So carbon dioxide and water react in the presence of sunlight and chlorophyll to and they get converted into carbohydrates. यानी जो खाना फाइनली बन जाता है प्लांट के अंदर, उस खाने का नाम क्या है? कार्बोहाइड्रेट्स उस खाने का नाम है, ठीक है। अब एक क्वेश्चन आता है, I think ये आपकी इन टेक्स्ट में भी है, how do plant get their raw materials, from where do they get? So सबसे पहले पानी की अगर मैं बात करूं, पानी तो प्लांट्स को सॉइल से मिलेगा, right, with the help of roots, okay. Carbon dioxide कहाँ से मिलेगी? Carbon dioxide from the atmosphere with the help of stomata. Stomata are the tiny pores present on the surface of leaves of the plant, ठीक है, okay. Not only leaves, stem पे भी प्रेजेंट होते हैं एंड बहुत जगह पे, ठीक है। अदर मटेरियल्स लाइक कुछ मिनरल्स भी चाहिए होते हैं ना, वो कौन कौन से, जैसे नाइट्रोजन हो गया, फॉस्फोरस हो गया, आयरन और magnesium, these are taken up from the soil, ठीक है। अब इन चार जो ये मिनरल्स हैं, नाइट्रोजन, फॉस्फोरस, आयरन, मैग्नीशियम, इनमें से नाइट्रोजन के बारे में स्पेशल कुछ गिवन है एनसीईआरटी के अंदर, हो सकता है इससे क्वेश्चन आ जाए। Nitrogen is taken up in two ways. Nitrogen को प्लांट्स दो तरीकों से अब्जॉर्ब कर सकते हैं। Number one is directly, directly in the form of nitrates and nitrites, ठीक है। And second way is indirectly from जो एटमॉस्फेयर के अंदर N two, N, N two gas, that is nitrogen gas present है ना, वहां से ले लेते हैं, ठीक है। अच्छा, अब ये तो काफ़ी you know word equation हो गई बेसिकली, तो मैंने काफ़ी सिंपल टर्म्स में आपको बता दिया, लेकिन अब आपको ये इक्वेशन लिखनी आनी भी चाहिए because ये बोर्ड ने पहले एक नंबर में पूछी है that write down the equation of photosynthesis. तो आप कैसे लिखोगे? आप बेशक बैलेंस करके ना लिखो, सिंपल भी लिख दो, C O two plus H two O. C O two is what? Carbon dioxide, H two O is water, तो C O two plus water and arrow के ऊपर लिखो क्लोरोफिल, नीचे sunlight. CO2 plus water in the presence of chlorophyll and sunlight get converted into carbohydrates. Carbohydrates का कॉमन नेम है ग्लूकोज, ठीक है। फॉर्मूला है ग्लूकोज का C six H twelve O six, ठीक है। प्लस साथ में दो बाय प्रोडक्ट्स भी बनते हैं। बाय प्रोडक्ट्स मतलब main product that is, uh, carbohydrate के साथ साथ और एडिशन में क्या बन रहा है, those are called by products. तो इसमें क्या बन रहा है, ऑक्सीजन बन रही है एक तो, और वाटर भी बनता है, ठीक है। तो एक सेज, ये पूरी इक्वेशन का रट्टा करो, बैलेंस्ड वैसे तो याद ही कर लो, सिक्स ट्वेल्व एंड सिक्स, हो सकता है बैलेंस्ड पूछ लें, Actually six twelve one six six coefficients बता रहा हूँ आपको, ठीक है। अच्छा, अब ये तो यार मैंने बच्चों वाली you know seventh class में एट्थ क्लास में पढ़ते थे ये, what is photosynthesis, carbon dioxide plus water in the presence of sunlight and chlorophyll get converted into carbohydrates. Simple है। लेकिन असल में जब प्लांट ये फोटोसिंथेसिस का प्रोसेस करता है, इतना आसान नहीं होता है। Photosynthesis in reality occurs in three steps. First step is absorption of light energy by chlorophyll. जो क्लोरोफिल जो कि प्लांट के लीव्स के अंदर प्रेजेंट होती हैं, वो क्लोरोफिल ये ग्रीन कलर्ड पिगमेंट अब्जॉर्ब करती है सनलाइट की लाइट, ठीक है। अब्जॉर्ब हो गई सनलाइट, क्लोरोफिल पहले से था। क्लोरोफिल क्यों, यही रीजन है क्लोरोफिल क्यों चाहिए प्लांट को। This chlorophyll और this green colour pigment called chlorophyll absorbs the sunlight, ठीक है। अब सनलाइट हमने अब्जॉर्ब कर ली, अब ये जो सनलाइट है ना, it gets converted into chemical energy, ठीक है। एंड जो रूट्स ने पानी लिया था वो पानी के मॉलिक्यूल स्प्लिट हो जाते हैं किसमें, हाइड्रोजन और ऑक्सीजन के अंदर। क्या आपको बात समझ में आई? तो अगर आप यहाँ ये, ये जो देख रहे हो ना, इसके अंदर ये जो ऑक्सीजन आ रही है ना एज अ बाय प्रोडक्ट, ये ऑक्सीजन कहाँ से आ रही है? पानी का मॉलिक्यूल जब टूट रहा है उससे ऑक्सीजन आई है जो ये बनी है प्रोडक्ट के अंदर। क्या बात समझ में आई? फिर आप कहोगे ये हाइड्रोजन का क्या काम, ये हाइड्रोजन भी तो बनी है, हाइड्रोजन भी हमें यहाँ पे लिखना चाहिए था। नहीं नहीं नहीं, हाइड्रोजन का ये काम है reduction. Hydrogen helps to reduce. अगर आपने केमिकल रिएक्शन एंड इक्वेशंस जो मैंने इसी चैनल पे वीडियो डाली हुई है वो देखा है तो मैंने रिडक्शन समझाया है। रिडक्शन मतलब addition of hydrogen. Hydrogen helps to reduce the carbon dioxide to produce carbohydrates. तो ये जो कार्बोहाइड्रेट्स बन रहे हैं ना बच्चे, this is due to this reduction of carbon dioxide with the help of this hydrogen. समझ में आया? ठीक है। अब वो कह रहे हैं कि these steps, ये जो तीन स्टेप है, ये ज़रूरी नहीं कि ऑर्डर बाय ऑर्डर ही चले कि भी सबसे पहले अब्जॉर्ब होएगा फिर कन्वर्ट होएगा फिर रिड्यूस होएगा, ऐसे नहीं, ये कोई भी स्टेप कभी भी हो सकता है। उसने एग्जाम्पल के तौर पे दिया और ये जो एग्जाम्पल है ना, ये इतनी बारी बोर्ड का फेवरेट क्वेश्चन है, ये ध्यान से समझो। डेजर्ट प्लांट्स के अंदर क्या होता है, डेजर्ट प्लांट्स ना रात को कार्बन डाइऑक्साइड अब्जॉर्ब कर लेते हैं। जैसे प्लांट्स तो दिन में करते हैं ना, ग्रीन प्लांट्स तो दिन में करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड अब्जॉर्ब, लेकिन जो डेजर्ट प्लांट्स होते हैं ना वो रात को कार्बन डाइऑक्साइड अब्जॉर्ब कर लेते हैं एंड रात में ही ना उस कार्बन डाइऑक्साइड की हेल्प से एक इंटरमीडिएट बना लेते हैं, ठीक है। और ये जो इंटरमीडिएट बना लेते हैं, जब अगले दिन सुबह होती है तब ये इंटरमीडिएट को तोड़ा जाता है with the help of energy that these desert plants absorb by the chlorophyll during the day.
समझ रहे हो? रात को desert plants carbon dioxide absorb कर लेते हैं और कार्बन डाइऑक्साइड की हेल्प से एक इंटरमीडिएट बना लेते हैं, ठीक है। ये जो इंटरमीडिएट बन गया रात को डेजर्ट प्लांट्स के अंदर ही बैठा हुआ है, मतलब स्टोर हुआ हुआ है इंटरमीडिएट, ये टूटता है किससे? सनलाइट से। और सनलाइट कब अब्जॉर्ब करेंगे desert plant? During the day. तो ये काफ़ी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है, ठीक है। अच्छा, अब हमने देखा कि कार्बोहाइड्रेट्स बन गए फाइनली, ये जो ग्रीन प्लांट्स या जो भी डेजर्ट प्लांट, ये फाइनली कार्बोहाइड्रेट्स ही बना रहे हैं, ठीक है। Why are these carbohydrates, what is the use of these carbohydrates? Obviously to provide energy. हमारा खाना जो भी हम खाते हैं it provides us energy ना। सिमिलरली प्लांट्स का खाना क्या है? Carbohydrates, and they are used to provide energy to the plants, ठीक है। ओके, नाउ अब ये तो नहीं है ना कि ठीक है प्लांट्स ने कार्बोहाइड्रेट्स बना लिए, लेकिन ये थोड़ी है सारी कार्बोहाइड्रेट्स यूज कर लेगा इमीडिएटली प्लांट, ऐसा नहीं होता। जितना कार्बोहाइड्रेट प्लांट को चाहिए एनर्जी प्रोड्यूस करने के लिए उसके अंदर, वो उतना कार्बोहाइड्रेट यूज करता है, लेकिन कुछ कार्बोहाइड्रेट्स बच भी तो जाते हैं ना प्लांट के अंदर। वो जो बचे हुए कार्बोहाइड्रेट्स हैं वो स्टोर हो जाते हैं प्लांट के अंदर in the form of starch, और इसी स्टोर्ड फॉर्म को, स्टोर्ड फॉर्म ऑफ कार्बोहाइड्रेट्स को हम कहते हैं internal energy reserve of plant. तो अगर क्वेश्चन आए बोर्ड में what is the internal energy reserve of plants, the answer is starch, ठीक है। ये आता भी है, समझ गए। अब ह्यूमन बींग्स की अगर मैं बात करूँ, ह्यूमन बींग्स में भी ये तो नहीं है कि जो हमने सारा खाना खाया उससे इंस्टेंटली हम सारी एनर्जी ले लेंगे, कुछ खाना हम स्टोर भी करेंगे फॉर मतलब फ्यूचर में, you know छः सात घंटे, मतलब दो तीन चार घंटे ताकि निकल जाए। तो हमारे ह्यूमन बींग्स के अंदर जो इंटरनल एनर्जी रिजर्व है वो किस फॉर्म में है? ग्लाइकोजन की फॉर्म में स्टोर होता है। जो कार्बोहाइड्रेट्स बच जाते हैं प्लांट के अंदर वो स्टोर हो जाते हैं in the form of starch, ठीक है। जो खाना हमारी बॉडी के अंदर बच जाता है लेटर एनर्जी यूज के लिए, वो स्टोर हो जाता है in the form of glycogen. तो ये थोड़े नाम नए हैं, ठीक है, आपको समझना है। Now comes is the first diagram of biology. ये आपको ड्रॉ करना आना चाहिए बच्चों, ये आपके एनसीईआरटी के अंदर गिवन है, ड्रॉ करना आना चाहिए because you never know, they tell you to draw the cross section of a leaf, you never know, ठीक है। मेन इंपॉर्टेंट चीज़ इसके अंदर ये है कि जो ये आप ग्रीन डॉट्स देख रहे हो ना, these green dots are called chloroplasts. Oh God, एक second, yes, these green dots are called chloroplasts and these chloroplasts contain this green colored pigment called chlorophyll. क्या बात आप सभी बच्चों को समझ में आई? ये क्लोरोप्लास्ट ग्रीन इसीलिए क्योंकि इसके अंदर ग्रीन कलर की पिगमेंट है जिसे क्लोरोफिल कहा जाता है, और क्लोरोफिल का अभी अभी मैंने आपको यूज़ बताया है to absorb light energy from the sun, ठीक है। ओके, नाउ अब एक एक्टिविटी हमने पढ़नी है, और ये मतलब Life Processes में जितनी भी एक्टिविटीज़ है ना इतनी ज़्यादा इंपॉर्टेंट है, भर भर के क्वेश्चन आते हैं बोर्ड में, तो इसलिए मैंने इसको डिटेल में लिया है। एन एक्टिविटी विच डेमोन्स्ट्रेट्स, अब इस एक्टिविटी का एम क्या है? To show that chlorophyll is essential for photosynthesis. Chlorophyll बहुत ज़्यादा ज़रूरी है फोटोसिंथेसिस होने के लिए, ठीक है। इस एक्टिविटी के अंदर हम क्या ले रहे हैं, we are taking a potted plant with variegated leaves. Variegated leaves मतलब कलर्ड लीव्स, जैसे कि आप मनी प्लांट ले सकते हो या क्रोटोन। क्रोटोन भी एक तरह का प्लांट होता है जिसके लीव्स कलर्ड होते हैं, ठीक है। तो आपको एक पॉटेड प्लांट लेना है, ठीक है। फिर आपको इस प्लांट को डार्क रूम के अंदर रखना है तीन दिन का, तीन दिन तक। क्वेश्चन आता है क्यों, क्यों हमें तीन दिन तक अंधेरे वाले कमरे में रखना है प्लांट को? सो that reason, ये आंसर याद करना है आपको, कोई भी वो रीजन बोर्ड में पूछ सकता है। So that all the starch gets used up. Obviously plant है तो उसने कुछ ना कुछ पहले से पुराना उसके अंदर स्टार्च, उसकी लीव्स के अंदर स्टार्च भरा पड़ा होएगा ना, तो जब हम, अ, प्लांट को डार्क रूम में रख देंगे ना तो सारा स्टार्च जो पहले से बना हुआ होगा वो ख़त्म हो जाएगा, ठीक है। Because हमें फ्रेश स्टार्च बनाना है, हम नहीं चाहते कि पुराना स्टार्च रहे, ठीक है। अब हमें क्या करना है, we want to keep the plant in sunlight for about six hours. Question is why, why do we want to keep the plant for sunlight in sunlight for six hours? So that fresh food is prepared. Fresh food in the form of starch gets prepared by the plant. एक नया स्टार्च बने प्लांट के लीव्स के अंदर, ठीक है। अब हमें क्या करना है, we have to dip the leaf of the plant in boiling water for a few minutes. The question is why, हम बॉइलिंग वाटर में बॉइल क्यों करते हैं लीफ को? तो answer is so that the leaf becomes soft and the cell wall gets destroyed. ये आपको याद करना है, लीफ को सॉफ्ट बनाने के लिए हम उसे बॉइल करते हैं, ठीक है। अच्छा, उसके बाद हम लीफ को जो सॉफ्ट हो चुका है उसको इमर्स करते हैं, यानी डालते हैं एक बीकर के अंदर जिसके अंदर अल्कोहल डला हुआ है, यानी एक अल्कोहल सोल्यूशन के अंदर हम बीकर के अंदर डालते हैं और फिर हम उसे बॉईल करते हैं, ठीक है। We boil it also, यहाँ पे आप लिख सकते हो and we boil it, and we boil it, ठीक है। वाई हम अल्कोहल में क्यों बॉयल करते हैं? Because alcohol removes the chlorophyll from the leaf and thus decolourise it. तो इसमें भी आपको ये पूरा आंसर ऐसे ही लिखना है, तभी मार्क्स मिलेंगे बोर्ड के अंदर, ठीक है। Okay, now carefully heat the, अब क्वेश्चन is कि ना हमें जो ये अल्कोहल सोल्यूशन के अंदर हमने जो लीफ डाला है, हम इसको ना, मतलब मैं कि, मैं ये आपको बता रहा हूँ कि एक बीकर है, बीकर के अंदर अल्कोहल है, उस बीकर के अंदर जो अल्कोहल है उसके अंदर हमने लीफ डाला। हम इस बीकर को डायरेक्टली हीट नहीं कर सकते, हम इसको ना एक वाटर बाथ के अंदर हीट करते हैं। What is a water bath? एक और कंटेनर होता है जिसके अंदर पहले से ना पानी डला होता है, उस पानी भरे कंटेनर के अंदर हम ये अल्कोहल वाले बीकर को रखते हैं और फिर डायरेक्ट मतलब बेसिकली इनडायरेक्टली हीट करते हैं। ये वाटर बाथ का यूज़ होता है, ठीक है। अब क्वेश्चन is कि हम अल्कोहल को डायरेक्टली हीट क्यों नहीं करते? The answer is because alcohol is highly inflammable. Inflammable का मतलब अगर अल्कोहल को डायरेक्टली हीट कर देंगे ना, it can easily catch flames, it can easily catch fire, जो कि हम नहीं चाहते ऐसा हो। इसीलिए हम अल्कोहल को डायरेक्टली ना हीट करके वाटर बाथ के अंदर हीट करते हैं। इस पे भी आप मानोगे क्वेश्चन आया हुआ है बोर्ड के अंदर। तो ये जितने भी मैंने क्वेश्चंस लिखे हैं ना, उनके आंसर्स ही आपको रटे हुए होने चाहिए, ठीक है। समझ के करो यार, इजी तो है, इतना मैं आपको समझा भी रहा हूँ। Next is what happens to the colour of the leaf. Leaf के कलर को क्या हो जाता है जब हम अल्कोहल में बॉयल करते हैं? तो it D it gets decolorized, ठीक है। And what happens to the colour of the solution, alcohol वाला solution, it becomes green, because जो क्लोरोफिल अल्कोहल ने लीफ से निकाल लिया है वो अल्कोहल में ही आ गया ना क्लोरोफिल, और क्लोरोफिल ग्रीन कलर का होता है तो वो क्लोरोफिल अल्कोहल के सोल्यूशन को ग्रीन बना देता है, ठीक है। Okay, now dip the leaf in a dilute solution of iodine. अब जो ये डीकलराइज्ड लीफ है हमें इसे आयोडीन के सोल्यूशन के अंदर डिप करना है फ्यू मिनट्स तक। Why? Because iodine is a solution which is used for starch test. अब हम स्टार्च टेस्ट परफॉर्म करने जा रहे हैं, इसलिए हमने आयोडीन सोल्यूशन यूज किया, ठीक है। In this way wherever the starch was present in the leaf, those spots will turn blue black in colour. This is the successfulness of iodine test. जब हम आयोडीन टेस्ट कंडक्ट करते हैं ना, स्टार्च टेस्ट, बेसिकली कंडक्ट करते हैं, तो क्या होता है, हम आयोडीन सोल्यूशन यूज़ करते हैं। तो जहाँ पे भी स्टार्च होगा ना, वो स्पॉट्स ब्लू ब्लैक हो जाएँगे आयोडीन से रिएक्ट करके, ठीक है। तो अब कंक्लूजन क्या है इस एक्टिविटी का? कंक्लूजन ये है कि जब हम कंपेयर करते हैं, we get to observe that जो blue blocks, blue black spots appear होते हैं ना, वो उन्हीं जगह पे लीफ के अंदर अपीयर होते हैं जहाँ पे पहले ग्रीन स्पॉट्स थे। जब हमने लीफ तोड़ा था ना बॉयल करने, सबसे पहले मैं पता कौन से स्टेप की बात करूँ, ये इस स्टेप से पहले dip the leaf in boiling water, इस स्टेप से पहले जब हमने लीफ को तोड़ा था ना, हमने ना ग्रीन स्पॉट्स मार्क कर लिए थे, ठीक है, और उन्हें ट्रेस कर लिया था एक पेपर के ऊपर। अब जब हमने you know ये ग्रीन स्पॉट्स में से ग्रीन कलर निकाल दिया अल्कोहल ने, ये सब कुछ हो गया, तो जब हमने आयोडीन टेस्ट परफॉर्म किया तो हमने देखा ब्लू ब्लैक स्पॉट्स आए और वो स्पॉट्स उन्हीं स्पॉट्स पे आए जहाँ पे पहले ग्रीन स्पॉट थे।
ठीक है। एंड हमें पता है कि ब्लू ब्लैक कलर आया क्यों है, क्योंकि ऑफ कोर्स जहाँ पे भी स्टार्च प्रेजेंट होगा वहीं पे आयोडीन से रिएक्ट करके वो ब्लू ब्लैक कलर शो करेगा ना। यही तो काम है आयोडीन सोल्यूशन का, कि जहाँ पे भी स्टार्च होता है वो उन स्पॉट्स को ब्लू ब्लैक कलर में कन्वर्ट कर देता है। इसका मतलब स्टार्च उन्हीं स्पॉट्स पे प्रेजेंट था जो कि ग्रीन थे, और ग्रीन क्यों थे? क्योंकि क्लोरोफिल वहाँ पे था। So that means chlorophyll is essential for photosynthesis. क्योंकि क्लोरोफिल उन स्पॉट्स पे था इसीलिए वो स्पॉट्स ग्रीन थे, और वो उन्हीं ग्रीन स्पॉट्स पे बाद में ब्लू ब्लैक कलर अब्जॉर्ब हु-, अ, अपीयर हुआ, मतलब उन्हीं ग्रीन स्पॉट्स पे स्टार्च था। इसका मतलब क्लोरोफिल ने उन ग्रीन स्पॉट्स पे स्टार्च बनाया होगा जो कि ब्लू ब्लैक कलर शो किए ना आयोडीन से रिएक्ट करके। This clearly shows that chlorophyll is necessary for plants to perform photosynthesis. Basically photosynthesis का मतलब स्टार्च का बनना, उसके लिए क्लोरोफिल ज़रूरी है, ठीक है। तो अगर आपसे पूछे what what is the conclusion of this activity, आप लिख लोगे इतनी सी लाइन, तो ये पूरी एक्टिविटी बहुत इंपॉर्टेंट है, ठीक है। अब हम बात करते हैं कि how do plants obtain carbon dioxide. अभी हमने बात की क्लोरोफिल कैसे, you know, मतलब क्लोरोफिल तो चलो होती है प्लांट के अंदर पहले से ही। अब हम बात करते हैं कार्बन डाइऑक्साइड प्लांट कैसे लेता है, ठीक है। Uh, मैंने आपको पहले बताया था with the help of tiny pores called stomata, right. तो स्टोमेटा के थ्रू ना सारी गैसियस एक्सचेंज हो जाती है। Plants take in carbon dioxide, give out oxygen through stomata only, ठीक है। अच्छा, अब ये ज़रूरी नहीं है, देखो स्टोमेटा लीफ के अंदर भी प्रेजेंट है, लेकिन स्टेम के अंदर भी होती है स्टोमेटा, रूट्स के अंदर भी होती है, ठीक है। तो I am sorry, I am sorry, I am sorry, stomata सिर्फ लीफ के अंदर होती है, लेकिन वो ये कहते हैं कि जो एक्सचेंज ऑफ गैसेज है वो स्टेम से भी होता है, रूट से भी होता है, ठीक है। ये नहीं कि फिर सिर्फ लीफ से ही एक्सचेंज ऑफ गैसेज हो रहा है, स्टेम से भी होता है, रूट से भी होता है, ठीक है। Now since large amount of water can be lost through the stomata, या स्टोमेटा के ना दो फंक्शंस होते हैं। पहला फंक्शन होता है गैसेस को एक्सचेंज करना, कौन सी गैसेस? कार्बन डाइऑक्साइड और ऑक्सीजन, ठीक है। ये दो गैसेस का एक्सचेंज करना, कार्बन डाइऑक्साइड अंदर लेना, ऑक्सीजन बाहर छोड़ना, ठीक है। और दूसरा काम होता है स्टोमेटा का ट्रांसपिरेशन। ट्रांसपिरेशन मतलब आपने पढ़ा ही होगा सेवेंथ क्लास में, loss of water in the form of water vapour, ठीक है। तो जब ये एक्सचेंज ऑफ गैसेस हो रही होती है ना, तब लार्ज अमाउंट ऑफ पानी भी साइमल्टेनियसली ना लॉस हो जाता है उसका भी, ठीक है, because दोनों चीज़ें होनी तो सिर्फ स्टोमेटा से ही है ना। तो अब अगर स्टोमेटा एक्सचेंज कर रही है गैसेस का, तो साथ ही साथ ना पानी भी काफ़ी ज़्यादा लूज हो जाता है उस स्टोमेटा से, ठीक है। So that is what the plant closes these pores when it does not need the exchange, uh, basically carbon dioxide for photosynthesis. तो प्लांट अपनी मर्जी से स्टोमेटल पोर, स्टोमेटा की जो पोर्स हैं वो खोल लेता है, बंद कर लेता है। अब ये जो ओपनिंग एंड क्लोजिंग है ना स्टोमेटल पोर्स की, ये किसकी वजह से हो रही है? With the help of guard cells, ठीक है। तो गार्ड सेल्स का काम क्या है? To open and to close the stomatal pore. Stomata की पोर को कहते हैं स्टोमेटल पोर, ठीक है।
बेसिकली क्या हो रहा है, जब पानी गार्ड सेल्स के अंदर जाता है ना, गार्ड सेल्स स्वेल हो जाते हैं, as a result of which stomatal pore खुल जाती है, और जब पानी गार्ड सेल से बाहर आ जाता है तो गार्ड सेल्स श्रिंक कर जाते हैं, as a result of which stomatal pores बंद हो जाती हैं। So opening and closing guard cells करते हैं, एंड ये ओपनिंग एंड क्लोजिंग डिपेंड के किस पे करता है, the amount of water entering into the guard cells and coming out of the guard cells. अगर पानी एंटर करेगा गार्ड सेल्स के अंदर तो स्टोमेटल पोर खुल जाएगी, अगर पानी गार्ड सेल से बाहर निकल जाएगा तो स्टोमेटल पोर बंद हो जाएगी, ठीक है। अब ये diagram, this is the second diagram that you need to draw, uh, of biology, ठीक है। तो ये लेबल करने के लिए भी आ सकता है, ठीक है। Guard cells are these kidney shaped cells, ये आप देख रहे हो किडनी शेपेड सेल्स, इसको गार्ड सेल्स कहते हैं। इन गार्ड सेल्स के अंदर ये जो छोटे-छोटे आप ऑर्गेनेलीज देख रहे हो इनको क्लोरोप्लास्ट कहते हैं, जिसके अंदर क्लोरोफिल प्रेजेंट है, ठीक है। और ये गार्ड सेल्स के ये जो अंदर वाली स्पेस है, रीजन है, इसको स्टोमेटल पोर कहा जाता है, ठीक है। तो ये लेबलिंग भी अब आप कर लोगे ना। अच्छा हाँ, इस डायग्राम की भी सारी लेबलिंग आपको आनी चाहिए, अपर एपिडर्मस, ठीक है, and chloroplast, air spaces, guard cells, ये सब आपको लेबलिंग अच्छे तरीके से, लीफ लैमिना, मिडरिब, ये सब आपको ले-, अ, लेबलिंग आनी चाहिए। हालाँकि इस डायग्राम की इतनी लेबलिंग पिछले सालों में कभी नहीं पूछी है बोर्ड ने, लेकिन you can not take risk ना, इसकी तो पूछी हुई है, ठीक है। फाइनली uh, हमें एक और एक्टिविटी बच्चे करनी है जिसके अंदर which demonstrates that carbon dioxide is essential for photosynthesis. अभी इससे पहले जो मैंने आपको एक्टिविटी समझाई थी वो थी that chlorophyll is essential for photosynthesis. अब जो हम एक्टिविटी परफॉर्म कर रहे हैं that is to show that carbon dioxide is essential for photosynthesis. इसके लिए हम क्या करेंगे, हम दो पॉटेड प्लांट्स लेंगे और उन दोनों को ग्लास प्लेट के अंदर रखेंगे और फिर इन दोनों प्लांट्स को हम ढक देंगे with the help of a glass jar, inverted glass jar. अब हम क्या करेंगे, उससे पहले ना हम एक वॉच ग्लास लेंगे। वॉच ग्लास मतलब एक कंटेनर, उसके अंदर हम potassium hydroxide, what is the formula of potassium hydroxide, K O H. Potassium hydroxide को उस वॉच ग्लास के अंदर रख देंगे और किसी एक, जैसे कि इस एक्टिविटी के अंदर, अ, pot plant number A, पॉ-, अ, पॉट ए के पास हमने ये वॉच ग्लास रख दिया है। इस वॉच ग्लास के अंदर क्या है, पोटेशियम हाइड्रोक्साइड, ठीक है। फिर हम इस बेल जार की मदद से दोनों प्लांट्स को, एक प्लांट जिसके साइड पे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड रखा हुआ है और एक प्लांट जिसके साइड पे पोटेशियम हाइड्रोक्साइड नहीं रखा हुआ, इन दोनों प्लांट्स को बेल जार से कवर कर देंगे और इन दोनों प्लांट्स को हम धूप में रख देंगे, ठीक है। अच्छा, एक और इंपॉर्टेंट चीज़, अ, ये पोटेशियम हाइड्रोक्साइड का काम क्या है? This potassium hydroxide is use to absorb carbon dioxide. बात समझ में आई? ये जो इस जार के अंदर जितनी भी कार्बन डाइऑक्साइड होएगी ना, ये प्लांट को अब्जॉर्ब करने ही नहीं देगा पोटेशियम हाइड्रोक्साइड। ये सारी कार्बन डाइऑक्साइड पोटेशियम हाइड्रोक्साइड अकेला ही सारी अब्जॉर्ब कर लेगा सी ओ टू गैस, तो प्लांट को कोई सी ओ टू गैस मिल नहीं पाएगी, और क्योंकि प्लांट को सी ओ टू गैस नहीं मिल पाएगी तो हमें पता है, हमें तो पता है ना फोटोसिंथेसिस प्लांट नहीं कर पाएगा और खाना भी नहीं बन पाएगा, लेकिन यहाँ पे आराम से फोटोसिंथेसिस हो पाएगी, ठीक है। एक और क्वेश्चन पूछ लेते हैं, ये स्कूल में काफ़ी पूछा जाता है कि why Vaseline is use to seal the bottom. ये जो बेल जा रहा है ना, इसके, इसको हमें सील करना पड़ता है अच्छी तरह से वैसलीन का यूज़ करके। क्यों? So that the setup is air tight. इसको एयर टाइट बनाने के लिए हम अच्छी तरह से सीलिंग करते हैं, ठीक है। अब क्वेश्चन आता है which plant shows more amount of starch. बताओ ज़रा आप, आप बताओ किसमें स्टार्च ज़्यादा आएगा? सोचो, इसमें आएगा स्टार्च ज़्यादा? नहीं आएगा यार। कार्बन डाइऑक्साइड सारी तो इस potassium K O H, potassium hydroxide यानी के ओ एच ने अब्जॉर्ब कर ली सारी सी ओ टू गैस, तो प्लांट के पास सी ओ टू गैस क्या कोई बची जो इस जार के अंदर थोड़ी बहुत ही बची भी होगी, वो भी इसने सारे ने ले ली। तो प्लांट के पास बची नहीं कोई कार्बन डाइऑक्साइड, क्योंकि कार्बन डाइऑक्साइड बची नहीं प्लांट के पास, इसीलिए कोई स्टार्च बना ही नहीं पाएगा ना प्लांट। लेकिन ये वाला प्लांट तो बना लेगा बिकॉज इस प्लांट के पास में पोटेशियम हाइड्रोक्साइड नहीं पड़ा हुआ है ना। तो pot B shows more amount of water, sorry more amount of starch, pot B ये वाला, ठीक है, जिसकी साइड पे के ओ एच नहीं रखा हुआ, के ओ एच नहीं रखा हुआ तो सी ओ टू नहीं अब्जॉर्ब होगी, यानी प्लांट सी ओ टू जो भी इस जार के अंदर ट्रैप्ड है वो यूज़ करके फोटोसिंथेसिस परफॉर्म कर सकता है, ठीक है। Oh yes, now we complete autotrophic nutrition. तो ये पूरा आपका ऑटोट्रॉफिक न्यूट्रिशन है बच्चों, जो भी मैंने पढ़ाया सब कुछ बहुत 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 ज़्यादा इंपॉर्टेंट है। अगली क्लास में हम हेट्रोट्रॉफिक न्यूट्रिशन कंप्लीट कर देंगे और फिर उसके अगली क्लास में respiration and so on will carry on, ठीक है। डू नॉट वरी, मेरे साथ पढ़ रहे हो ना, टेंशन लेनी नहीं है, सब बढ़िया तरीके से होगा, will complete everything, do not worry. Thank you so much for watching dear student. समझ में आया तो लाइक करना ये वीडियो, लाइक आप लोग करते नहीं हो, प्लीज़ लाइक ज़रूर करना, एंड अपने नोट्स प्लीज़ प्रॉपर बनाते रहना। आई होप सो मैं जैसे जैसे एक्सप्लेन कर रहा था आपने नोट्स बनाए हैं, ठीक है। एक ही बारी स्टार्टिंग में बन जाते हैं नोट्स, फिर एंड में नहीं बनते, एंड में बस रिविजन होती है नोट्स से, तो पहले ही बना लो, okay. And yeah all the very best, take care, have a nice day.